ऑलराइट मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं हारिस सुल्तान और आज की वीडियो में एक अब मैं कोशिश ये करूंगा कि HAMARI AWAAM के लिए कुछ सीखने को उनको मिले, एक सेल्फ रिफ्लेक्शन का उन्हें मौका मिले, क्योंकि HAMARI AWAAM को 75 साल से ऐसे जाहिल और ट्रकों की बत्तियों के पीछे लगा के रखा कि उसका नतीजा 75 साल बाद भी ये मुल्क अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो सका, बल्कि पहले से ज्यादा बुरा होता जा रहा है। हर कोई 10 साल बाद आता है, नया नजरिया देता है और कहता है यार अब हमें समझ आ गई है, और इनको अभी भी समझ नहीं आई। पाकिस्तान की फाउंडेशन शेकी थी, मजहब के नाम के ऊपर इस मुल्क को बनाया गया, तभी इसको ये नहीं पता चला कि ये मुल्क इस्लामी रियासत है या ये मुल्क एक मॉडर्न वेलफेयर स्टेट बनना चाहता है, सिक्योरिटी स्टेट बन गया। कुछ समझ नहीं आ रही, ना इधर के रहे ना उधर के रहे, और दोनों तरफ से बेड़े गर्क हैं इनके। बल्कि एक लिहाज से बेहतर है अगर ये फुल थियोक्रेसी बनता तो फिर भी उसे नाकाम होना था। आपको किसी भी दिन खबर आ सकती है कि ईरान का तख्ता उलट गया, फिर से इस्लामिक रजीम ऑफ ईरान उड़ गया। सऊदी अरब जो है मजहबी रियासत से दूर जाके अपने आप को मॉडर्न स्टेट बनाने की कोशिश कर रहा है, कितना कामयाब होता है। ट्रांजिशनल फेज जो होता है उसमें 10-20 साल लग जाते हैं, नहीं तो खूनी इनकलाब आते हैं और उसमें और बुरा काम हो जाता है, लेकिन फिर 20-30 साल बाद वो चीजें ठीक होने लग जाती हैं। पाकिस्तान में हमें कुछ समझ नहीं आया हमने क्या किया है। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान बनाया, क्योंकि ये एक मिसनोमर है तो इसलिए ये ना इस्लामी बना ना जमहूरियत बना और कुछ रली मिली सी स्टेट बन गया और प्रोग्रेसिवली वक्त के साथ साथ बुरा होता गया। तो इसके ऊपर बात करते हैं, लेकिन आगे जाने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और नीचे कमेंट्स में अपने ख्यालात का इजहार जरूर करें। इस वक्त पाकिस्तान में जो पीटीआई के साथ हो रहा है वो पहली दफा नहीं हो रहा किसी, किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ, पहले भी हो चुका है। एक वजीर आजम को तो इन्होंने फांसी पे भी लटका दिया, लेकिन वही लोग उनके जानशीन दोबारा आए, वो उसी सिस्टम का हिस्सा बने, कोई खातिर ख्वाह तब्दीली लाने की कोशिश नहीं की। नवाज शरीफ साहब वो भी हमारी इस्टेब्लिशमेंट की नर्सरी में पल के आए, फिर वो कभी, अ, हकीकी जमहूरियत बन जाते थे, कभी उनसे फड्डा कर लेते थे। फड्डा नजरिए की वजह से नहीं, अपने लिए करते थे। खान साहब ने भी यही किया, उनकी गोद में बैठ के आ गए, फिर जब आपस में फड्डा हुआ तो चलें जी वो फिर इनकलाबी बन गए। अब उनको समझ भी आ गई। अब मौलाना फजलुर रहमान जिनको डीजल डीजल कहते थे उनके साथ भी जाके चले गए, मदीने की रियासत के नारे भी लगाए, अपने लोगों को, अपने जर्नलिस्टों को अपने पीछे भी लगाए। तो उनमें से एक जर्नलिस्ट है इमरान रियाज खान साहिब, उनके साथ जो हुआ बहुत बुरा हुआ। मैंने पहले भी इसके ऊपर वीडियो बनाई, किसी इंसान के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन ये वही लोग हैं, जब ये ताकत में होते हैं या ताकतवर लोगों के साथ इत्तेहादी उनके बने होते हैं, अब इनको कुछ नजर नहीं आ रहा होता। तो इमरान रियाज खान साहब मिसिंग पर्सन्स के बारे में क्या कहते थे, जरा सुनिए।
वीलॉग। सबसे पहले जो पहला नुक्ता उसकी तरफ, बलूचिस्तान से उठाए गए ज्यादातर लोग बेकसूर हैं, ये मरियम नवाज साहबा ने कहा। देखिए, जो लाखों की आबादी है, बहुत बड़ी आबादी है बलूचिस्तान की, उन शहरों में लाखों लोग रहते हैं जहां से चंद लोग उठाए गए हैं। अब इन्हें बिल्कुल बेकसूर आप कह सकते हैं? कैसे कह सकते हैं? यानी किसी को वैसे ही दिल किया, किसी की शक्ल पसंद नहीं आई, उसको उठा कर ले गए, या एजेंसी वालों ने उठाया, या वो खुद गायब हो गया, या गैर मुल्की लोग उठा के ले गए। कोई भी ले गया उठा के, उसका कोई ना कोई किसी ना किसी जगह पे कोई ना कोई फड्डा पंगा तो था जिसकी वजह से वो उठाया गया। अगर रियासत पाकिस्तान के साथ था तो फिर रियासत पाकिस्तान वालों ने उठाया।
और अगर किसी और के लिए काम कर रहा था तो उन्होंने उठाया, और अगर वो अज खुद गायब है तो फिर क्या? यानी मरियम नवाज साहबा ने पिछले दिनों जो तस्वीर अपने हाथ में बलूचिस्तान जाकर उठाई थी, उन तस्वीर के अंदर मौजूद जो लोग थे उनके ताल्लुकात फिर किन लोगों से निकले और उनकी तस्वीर किन लोगों के साथ निकली, वो सारा भांडा मैंने एक पूरे वीलॉग के अंदर फोड़ दिया था कि जनाब जिनको आप कह रही हैं कि ये लोग बिल्कुल मासूम हैं और उनको बाजियाब किया जाए, ये लोग उन तंजीमों के बंदे हैं जो रियासत पाकिस्तान के अंदर एक अलग रियासत बनाने की बात करते हैं और मुल्क के साथ गद्दारी।
तो मुल्क के साथ गद्दार हैं ये लोग। जो लोग स्टेटस को के खिलाफ, इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बात करें, वो मुल्क के गद्दार हैं। ये कहना बड़ा आसान होता है जब आप पोजीशन ऑफ पावर में होते हैं। तो ये जिन लोगों की बात कर रहे थे वो किन की बात कर रहे थे, जिस वीलॉग का ये जिक्र कर रहे थे वो ये था।
पता नहीं क्या कुछ ये कहता रहता है पाकिस्तान की फौज को, और साथ साथ ये भी कहते हैं कि हम अदम तशद्दुद के हामी हैं, हम लड़ाई नहीं करना चाहते। तो ये बता दूं कि इस बंदे की गिरफ्तारी हुई है इन्हीं बयानात की वजह से, क्योंकि इसके खिलाफ लोगों में बड़ा रद्द अमल था और फोर्सेस के अंदर बेचैनी भी थी। अब आ जाए एक औरत गुलालई इस्माइल, इसका बाप जो है वो भी एक एक्टिविस्ट था और उसने इसकी तरबियत ऐसी की, यानी कई औरतें आपने देखी है ना, वो बाहर जाके दूसरी औरतों के सामने या लोगों के सामने सच्ची होने के लिए अपने घर की बुराइयां करती हैं, ये वो औरत है। ये मगरबी ममालिक में मशहूर होने के लिए ऐसी औरतें जो है
तो कहते हैं वक्त कैसे बदलता कि जब इमरान नियाज खान साहब अंदर थे ना, ये इन्होंने यूएस सेनेट में रॉयल फैमिली को ब्रिटेन की ब्रिटेन की पार्लियामेंट में हर एक को इन लोगों ने अप्रोच किया, हमारे हमें बचा लो, हमें बचा लो। क्यों? तब ये अपने मुल्क की बुराइयां कर रहे थे। तो, तो इसमें बहरहाल ये मैं इसके ऊपर बात इसलिए कर रहा हूं, मैं भी आपको बताता हूं कि मैं बात क्यों कर रहा हूं। इस तरह इन्होंने काफी एक्टिविस्टों के नाम लिए और उनको गंदा किया, और बड़ा आसान होता है ये कहना, और ये हमारे इंडियन लोगों के लिए भी बड़ा, उनके लिए भी सोचने का मौका है कि जिंगोइज्म, नेशनलिज्म की ओवर अपने आप को ज्यादा पेट्रियाटिक दिखाना, ये बड़ा आसान काम है। मैं अभी कहने लग जाऊं पाकिस्तान से खूबसूरत मुल्क कोई नहीं है, मैं पूरी दुनिया घूमा हूं, पाकिस्तान के नॉर्दर्न पार्ट्स में इतनी ब्यूटी है, स्विट्जरलैंड वगैरह ये क्या है, कुछ भी नहीं है वगैरह वगैरह। इस तरह की बातें करना बड़ा आसान है और तालियां मरवाना। पाकिस्तान के लोगों के इखलाक बड़े अच्छे हैं, हमारा जो फूड है वो बड़ा जबरदस्त है, पूरी दुनिया में थाई, इटालियन या स्पेनिश या मैक्सिकन फूड क्या है, कुछ भी नहीं है। ये बातें करना बड़ा आसान है, बड़ा आसान है तालियां मरवाना, लेकिन अपने लोगों को जगाना जो है ना, ये बड़ा मुश्किल काम है। गालियां खाना उन लोगों से, वो तो मेरी कुछ शख्सियत ऐसी है कि मुझे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन बड़ा मुश्किल अभी भी जब कोई भी पोजीशन बंदा लेता है, ठीक है, ये मैं ये नहीं कह रहा कि वो लोग जान के हर कोई इसलिए पोजीशन लेता है कि ताली पड़े या ऐसे, तो बहुत सारे लोग हर तरह के होते हैं, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि इवन वो स्टेट ऑफ माइंड बड़ी आसान है जिसमें आप जिंगोइस्टिक और ओवरली नेशनलिस्टिक बातें करते हैं, क्योंकि जाहिर बात है इसमें अगर आप नॉर्थ कोरिया में रहते हैं तो किम जोंग उन की तारीफें करते हैं, उसमें कोई, उसमें क्या क्या उसके सामने जितनी मर्जी तालियां मारी जाए, उसको कहें वाह जी वाह दुनिया का सबसे खूबसूरत इंसान तू है, ये है वो है, जो मर्जी कह दो, जरा करके देखो ना जरा खिलाफ बात, फिर पता चलेगा कि कितने तुम हक परस्त हो। तो बहरहाल ये इमरान रियाज खान साहब ये बातें करते थे क्योंकि उस वक्त ये एस्टेब्लिशमेंट के पिट्ठू थे, इसलिए उनकी लोलो पोचो कर रहे थे। खान साहब जो हमारे बड़े खान साहब हैं वो भी यही काम कर रहे थे, एक पेज पे हैं। जब छितर उल्टा हुआ, जब वही लोग आपके खिलाफ हो गए, तब आपको पता चल गया। तो बहरहाल इन्होंने अब इमरान रियाज खान साहब, क्योंकि इनको इनके साथ बड़ा बुरा हुआ, अगेन नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर आप यही कहेंगे क्या होना चाहिए, ऐसे लोगों के साथ ताकि इनको पता चले जो हम ये कहते हैं कि हम जैसे जो सेक्युलर पाकिस्तानी है, एक्स मुस्लिम पाकिस्तानी है, आप रखें मज़हब अपना जो मर्जी रखें, लेकिन हमारा भी हक है, हमारी भी आवाज़ है कि आप पाकिस्तान को एक सेक्युलर मुल्क बनाएं, मज़हब को रियासत से अलहदा करें। वो ये तरह तरह की बातें करते हो जी तुम ये हो, वहाँ से पैसे पकड़े में वगैरह वगैरह। तो जो हम यही कहते हैं मुर्तदों को मारना बंद करो, गुस्ताखों के ऊपर ये मज़हब की जो ये जो जुनूनियत डाली है इसको बंद करो, और उसका नतीजा ये तभी निकल रहा है। और अब आप देखें इनका जो टोन है ना, बहुत सारे कुछ लोगों की आवाज नरम हो रही है इसके ऊपर, क्योंकि कौन है एक्स मुस्लिम से मारे जाते आए हैं हमेशा से, मुल्हिदीन नाकदीन तो हमेशा से मार, अब इनके मुसलमान भी मरने लग गए हैं छोटी मोटी बातों पर। तो देखें इन्होंने क्या नतीजा निकाल लिया। तो क्या इस तरह होना चाहिए मजीद ताकि इन लोगों को समझ आए। तो उसी तरह इमरान नियाज खान साहब जो हैं वो अब बलूचिस्तान के लोगों के साथ अपनी यकजहती शो कर रहे हैं, उनके साथ फिर रहे हैं और उनसे कह रहे हैं कि उन्होंने मुझे वीडियो वैसे मिली नहीं है, लेकिन ट्रेंड कर रहे हैं कि उन्होंने माफ़ी मांग ली है बलोची लोगों से, उन्हीं लोगों से जिन एक्टिविस्टों को सिंगल आउट करके कहते थे ये गद्दार हैं, इसलिए एस्टेब्लिशमेंट ने इन्हें उठाया है। तो इस वजह से अब चूंकि इनको भी उठा लिया गया और ये कह रहे हैं मैं तो गद्दार नहीं हूं, तो अब इनको समझ आई है। इन अदर वर्ड्स इनका software UPDATE हुआ। मैं ये तंजिया नहीं कह रहा, मैं ये software UPDATE होने की बात कर रहा हूँ। तो इसी तरह बहुत सारे एक्टिविस्ट और भी हैं पाकिस्तान के, वो पाकिस्तान का बुरा नहीं चाहते, वो पाकिस्तान को और तरह से देखना चाहते हैं। सेकुलर रियासत, मजहब से अलहदा रियासत, मजहब लोगों की जिंदगियों में रहे, नमाजें पढ़नी है, मस्जिदें खोलनी है, जाओ करो जो मर्जी करो, लेकिन रियासत के मामलात में ये नहीं होना चाहिए। इनको जैसे अब समझ आ रही है ना कि एस्टेब्लिशमेंट का हर कोई जो भी गंद है वो एस्टेब्लिशमेंट है, हम वैसे बड़े अच्छे थे, बांग्लादेश में पहले चुप करके बैठे हुए थे, हाँ जी उन्होंने जो उधर वहां पे हमने जुल्म किए उसके नतीजा निकला। अब इनको याद आ गया पंजाबियों को कि हमारे बड़े जो हैं, हमारे जो ताकतवर इदारे हैं वो क्या कारनामे सर अंजाम देते रहे। एक इनका software UPDATE हुआ कौम का। अब एक ये भी होगा कि इस मुल्क को इस्लाम के नाम पर बनाना एक गलती थी, किसी भी मुल्क को किसी भी मजहब के नाम पे आजकल के जमाने में नहीं बनाया जा सकता। पुराने जमाने में एम्पायर्स क्रिएट किए जा सकते थे, लेकिन अब एज ऑफ एम्पायर्स नहीं है। अब मॉडर्न रियासतों में आपको स्ट्रॉन्ग ब्यूरोक्रेसी चाहिए, रैशनल ब्यूरोक्रेसी चाहिए। क्या वजह है कि ये मुसलमान पूरी दुनिया में खुश हो जाते हैं, ओ जी हमास ने इसराइल के ऊपर हमले कर दिए, आप करोड़ दुआएं, बल्कि दो अरब मुसलमान दुआएं कर रहे हैं, कुछ भी नहीं हो रहा, क्योंकि इसराइल के पास टेक्नोलॉजी है, रैशनल है। रैशनल सोच के बाद आपको खुदा की जरूरत नहीं रहती, तो इसलिए वो ऊपर से बम गिराते हैं। आप जितनी मर्जी दुआएं, पहले बड़े खुश हुए, ओ जी अब इसराइल तो गए हो, मुसलमानों की गैरत जाग गई, उन्होंने उनके ऊपर हमला कर दिया, ओ फिर बाद में software UPDATE हुआ तो जी सीज फायर। फिर इनके एक और नाकाम मुल्क हूतीज ने वो उनका एक आधा जहाज पे हमला किया, उन्होंने आके इनके बखिए उधेड़ने शुरू कर दिए। अब फिर से अभी कल उन्होंने लबनान के अंदर एक हमास के डेप्यूटी लीडर को उड़ा दिया, क्योंकि ये दौर है strong rational bureaucracy cooler heads की। ये जज्बाती बातें नहीं, मुसलमानों के पास और कुछ भी नहीं है जज्बाती बातों के लिए। वो मस-, मसीहा आएगा, अल्लाह की मदद आएगी, ये होगा, वो कुछ नहीं है इनके पास, इसलिए मार खा रहे हैं और हमेशा मार खाते रहेंगे। अगला चैलेंज भी है वो चाइनीज है, क्योंकि साइंस एंड टेक्नोलॉजी एथियस्ट है बिल्कुल, उनको कोई इससे, क्योंकि इसका आपकी जंगें लड़ना, इसका, इसका दारोमदार आपकी अच्छाई या बुराई के ऊपर नहीं है, इसका दारोमदार आपकी इफेक्टिवनेस के ऊपर है। सारी बात है, जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी को मानेगा, ये जिन भूत फरिश्ते, खुदा मेरा खुदा, उड़न खोता, चांद के दो टुकड़े, इन बातों का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। जो इनको छोड़ेगा वो ठीक हो जाएगा। तो इनको आज से दस नहीं तो बीस साल बाद ये तब समझ आएगी, फिर कहेंगे हाँ हमें अब समझ आ रही है, हाँ ये बात नहीं है, हाँ हमें ना एक modern welfare state, secular state बनना चाहिए। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर फिजिक्स की किताबों के अंदर लिखा हुआ है, अपडेट कर रहे हैं किताबें। जब मैं पढ़ता था उससे भी बुरा हाल हो चुका हुआ है, मेरे जमाने में इतना बुरा हाल नहीं था टेक्स्ट बुक का, उसके ऊपर भी लिखा हुआ है जब हाइड्रोजन का एटम ऑक्सीजन के एटम के साथ मिलता है तो फिर अल्लाह के फजलो करम से, अल्लाह की रजामंदी से एच टू ओ बनता है। तो ये इन्होंने केमिस्ट्री की किताबों के अंदर लिखा हुआ, ये इनके बेड़े गर्क हैं। तो जाहिर बात है फिर इन्होंने यही करना ना, फिर कहें कि जब एक मुजाहिद उठता है तो अल्लाह की रजामंदी से वो इसराइल को तबाह बर्बाद कर देता है, हैं? वो बच्चे फिर इन्हीं के मुंह पे चपेड़े मारेंगे, कहेंगे वो इसराइल का तबाह बर्बाद हुआ, तबाह बर्बाद तो तुम हो रहे हो, मुसलमान हो रहे हैं, वो जहां पे जाते हैं इनको ठोक के आ जाते हैं और ये कुछ भी नहीं आगे से कर सकते। बस ये या तो झोलियां चुक चुक के बददुआवां दे देने, आए लुटे गए बर्बाद हो गए, तेरा कख ना रवे, इस तरह की बातें करते हैं। ये कुछ भी नहीं इनके पास, कुछ भी नहीं है इनके पास, क्योंकि again modern welfare states, secular states, यही है फ्यूचर। अमेरिका के लोग चाहे जो मर्जी उन, उनका मजाक उड़ाते हो जी ये गे हो गए हैं तो प्रोनाउंस वगैरह जो मर्जी हो जाए, जब तक उनके पास उनके उनके बहरी बेड़े हैं, जब तक उनके पास साइंस और टेक्नोलॉजी है, और अगली साइंस और टेक्नोलॉजी की जंग जो जीतेगा वो ये मोमिन ही नहीं जीतेंगे। इन्होंने फिर भी ये खोते और ऊंटों के ख्वाब देखते रहने हैं। अगला जो चैलेंज होगा वो चाइना होगा, और let me say another one, उससे बड़ा जो अगला चैलेंज होगा वो इंडिया होगा। ये इंडिया की जो खास बात ये है कि ये जो साइंस और टेक्नोलॉजी में वो जो अपने काम बना रहे हैं, अभी ठीक है अमेरिका से बहुत पीछे है और चाइना से भी पीछे ही है, लेकिन वो इंडिजिनस टेक्नोलॉजी बिल्ड कर रहे हैं, इंडिजिनस। तो जाहिर बात है how does the future not belong to them. और उनकी पॉपुलेशन अभी भी मेजोरिटी जो चालीस साल से कम है, तो अगले चालीस पचास साल तक तो इंडिया कहीं नहीं गया। और इसी तरह इन्होंने खोते बकरों की तरह कटते मरते रहना और झोलियां चुक चुक के बददुआएं देते रहना इन लोगों। सॉफ्टवेयर इनके अपडेट इसी तरह होते रहेंगे। शायद उम्मीद यही है मेरे जैसे छोटे छोटे एक्टिविस्टों की कि शायद HAMARI AWAAM जाग जाए और एक मॉडर्न स्टेट बनाए। ये मौलवियों की ये बातें जो चौदह सौ साल पहले ये होता था हमारे प्यारे नबी ने, इस तरह की चवली बातों को अपने मदरसों तक रखें, प्राइवेट तक रखें, इनका स्टेटहुड से कोई ताल्लुक नहीं है। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो में शायद कुछ पल्ले पड़ गया हो, वरना ठीक है हम भैंस के आगे बीन बजाते रहेंगे। अब तक के लिए इतना ही, अगली वीडियो तक साइंस हाफिज। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल के मेंबर बनिए, Patron बनिए, या फिर आप मुझे बाय मी अ कॉफ़ी में भी सपोर्ट कर सकते हैं।